Welcome back to my channel World Information. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप icap में अपने caf पेपर्स की रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आप लोगों ने पूरी देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। आप लोगों ने क्रोम पर चले जाना है। क्रोम पर चले जाने के बाद आप लोगों ने लिखना है icap स्टूडेंट लॉगिन और सर्च कर देना है। उसके बाद सबसे ऊपर इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट लिखा हुआ आ रहा है, इस ऑप्शन के ऊपर जाना है आप लोगों ने। और इसके बाद आप लोगों ने स्क्रॉल अप करना है, अपना सी ई एन नंबर डालना है और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आप लोगों ने स्क्रॉल अप करना है, ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म का ऑप्शन ढूंढना है आप लोगों ने। तो ये लीजिए, थोड़ा सा हमने इसको और ऊपर किया और ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म हमें मिल चुका है। इसके ऊपर जाना है आप लोगों ने और अगेन दोबारा आप लोगों ने ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म के ऑप्शन के ऊपर जाना है और अप्लाई नो कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, इसको आप लोगों ने जूम कर लेना है। जूम करने के बाद जहाँ पर पेपर रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, इस ऑप्शन को आप लोगों ने चूज़ करना है। जैसे ही आप पेपर रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन को चूज़ करेंगे, आप लोगों को अपना फॉर्म शो हो जाएगा। आप लोगों ने फॉर्म फिल करना है, नेम लिखना है, फ़ोन नंबर लिखना है, हाउस जो भी जो भी वो मांगे आप लोगों ने वो सारी डिटेल्स लिखनी है। उसके बाद बैंक अकाउंट में आप लोगों ने जिसका आप लोगों ने अकाउंट नंबर लिखना है, अकाउंट टाइटल में उसी का आप लोगों ने नेम लिखना है। उसके बाद आप लोगों ने नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा, जहाँ पे उन्होंने पेपर्स का ऑप्शन आप लोगों को दे रखा है और नीचे वो पिक्चर जो है आप लोगों ने अपलोड करनी है और उसके नीचे आप लोगों ने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। सबसे पहले पिक्चर पे जाएंगे हम, चूज़ फाइल करेंगे और फाइल्स में से कोई पिक्चर सेट करेंगे जो हमने अपलोड करनी है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने ये पिक्चर सेट की और जब मैंने सेट की और यहाँ पे कुछ एरर आता है और हर एक स्टूडेंट को ऐसे ही एरर आता है। तो इस एरर को कैसे सॉल्व करना है अब मैं आप लोगों को ये बताऊंगी। आप लोगों ने चले जाना है, बैक चले जाना है आप लोगों ने। और हाँ, एक बात और याद रखनी है, जो आप लोगों ने साइन करके अपलोड करने हैं उसको भी कंप्रेस करना है। तो हमने पिक्चर और साइन को साथ ही कंप्रेस कर लेते हैं। आप लोगों ने पिक्सा लैब ऐप डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से और उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ऊपर आपको राइट साइड पे थ्री डॉट नज़र आ रहे हैं, यहाँ पर जाना है और इमेज साइज़ के ऑप्शन के ऊपर जाना है। उसके बाद आप लोगों ने इमेज का साइज़ ये रखना है।
विड्थ 190 होनी चाहिए और हाइट 250 होनी चाहिए। उसके बाद आप लोगों ने ओके कर देना है। उसके बाद जो पिक्चर आप लोगों ने अपलोड करनी है वो प्लस के ऑप्शन पे जाके फ्रॉम गैलरी पर आप लोगों ने जाना है और उसके बाद वो पिक्चर सेलेक्ट करनी है और उसके बाद उस पिक्चर को सेव कर लेना है। ये लीजिए, मैंने जो है पिक्चर सेलेक्ट कर ली है और सेव आप लोगों ने प्लस के साथ जो ऑप्शन शो हो रहा है उसके उसको चूज़ करना है और सेव एज इमेज कर लेना है। उसके बाद सेव टू गैलरी कर लेना है। अब ये जो आपकी पिक्चर है ये कंप्रेस हो चुकी है। इसके बाद साइन भी तो अपलोड करने हैं तो उसका साइज़ भी, उसको भी हम अब कंप्रेस करेंगे। अब जो आप लोगों ने साइन किए होंगे किसी भी पेज पर उसको सेट कर लेना है और इसका थ्री डॉट के ऊपर अगेन जाना है, इमेज साइज़ के ऊपर जाना है और आप लोगों ने जो है इमेज का साइज़ सेलेक्ट कर लेना है। जो हाइट है वो 100 होनी चाहिए और जो विड्थ है वो 190 होनी चाहिए साइन की, जो आप लोगों ने साइन अपलोड करनी है। ये लीजिए, जो है हमने साइन को भी कंप्रेस कर लिया है। अब हम बैक जाके इमेज भी अपलोड करेंगे और साइन भी अपलोड करेंगे। अब, अब हमें कोई भी एरर नहीं आएगा। चूज़ फाइल पे जाके अगेन आप लोगों ने फाइल्स में जाना है या गैलरी में जाके आप वो पिक्चर सेलेक्ट कर सकते हैं जो आप लोगों ने कंप्रेस की हुई है। ये लीजिए, यहाँ पे सक्सेसफुली का उन्होंने शो कर दिया है। हमारी जो पिक्चर है वो अपलोड हो चुकी है। अब यहाँ पे अपडेट आ रहा है। अब सिग्नेचर अपलोड करने हैं, वही पैटर्न है। आप लोगों ने चूज़ फाइल करना है और चूज़ फाइल करने के बाद आप लोगों ने जो साइन कंप्रेस किए होंगे उनको अपलोड करना है। ये लीजिए, साइन भी जो है सक्सेसफुली अपडेट हो चुके हैं। और उसके बाद हमने साइन और पिक्चर अपलोड कर ली है। उसके बाद हम जो है यहाँ पे सिलेक्ट सेंटर पे जाके जो भी सिटी है आप चूज़, जिस सिटी में आप रहते हैं वहाँ पे पेपर देना चाहते हैं तो आप वो सिटी चूज़ करेंगे। इसके बाद जो भी पेपर आप देना चाहते हैं वो पेपर्स आप लोगों ने सेलेक्ट कर लेने हैं और फर्स्ट ऑप्शन चूज़ करना है सेंटर बेस्ड का। आप फिजिकली पेपर देना चाहते हैं तो इसीलिए आप सेंटर बेस्ड का ऑप्शन चूज़ करेंगे और जो भी पेपर आप लोग देना चाहते हैं वो पेपर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद हमारा जो फॉर्म है वो फुल हो जाएगा, वो हमने फिल कर दिया है सारा। और इनको चूज़ करने के बाद आप लोगों ने आ जाना, आप लोग देखेंगे नीचे जो है हमें नेक्स्ट का ऑप्शन शो हो रहा होगा। तो आप लोगों ने फॉर्म को पूरा फिल करने के बाद नेक्स्ट कर देना है। जब आप नेक्स्ट करेंगे तो कुछ इस तरह का फॉर्म आप लोगों को शो हो जाएगा। अब आ, आप लोगों ने सबमिट कर देना है, सबमिट के ऑप्शन को चूज़ करना है। उसके बाद कुछ इस तरह का आप लोगों को इंटरफेस शो होगा। क्रेडिट कार्ड या फिर फैसल बैंक वाउचर के थ्रू आप लोग कर सकते हैं। अगर आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू करना चाहते हैं आप लोग क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन चूज़ करेंगे। अगर आप बैंक चालान के थ्रू करना चाहते हैं तो आप सेकंड ऑप्शन चूज़ करेंगे। उसके बाद आप जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रिंट फ़ीस वाउचर लिखा हुआ है। जैसे ही आप इस ऑप्शन को चूज़ करेंगे आपका जो चालान फॉर्म है डाउनलोड आप लोगों ने करना है और डाउनलोड होने के बाद आपका चालान फॉर्म आपको मिल जाएगा। अब आप जाके किसी भी जो बैंक आप चूज़ करेंगे उस बैंक में जाके चार फॉर्म के थ्रू अपनी फ़ीस सबमिट करवा सकते हैं।